हम अतित के प्रति हमारा देखने का नजीरिया बदल सकते हैं चलो देखते हैं इसके बारे में मेरा नाम है डॉक्टर दीपक क्यारकर में मनोविकार सेख्सरोग संवोहन तथा वेसर मुगतग्यों महाराष्टे में अकॉला में प्रैट्टिस करता हूँ यह देखे अतित जो हो गया हो गया अतित के बारे में हम कुछ नहीं कर सकते हैं उसको ना बदल सकते हैं ना हम क्या करते हैं बदल दो सकते नहीं हैं और उसके बारे में बहुत विचार करते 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 हमारा जीवन वरतमान में खराब कर देते हैं अतित में हो सकता है कि किसने ह में पिरा दी हुई हो किसने में तकलीब दी हुई हो मैंने कुछ zodने कुछ ऐसा किया हूँ कि जो अच्छा नहीं था अतित मैं तो जो भी कुछ हुआ है लोहोंने अमेरे कुछ तक्लीफ दिया तो में लोगों के प्षची कुण्ह सब्सकतन और मैं तो बारे में मुझे अपरादीपन की भावना आती है और फिर अपराथ बोच जो मुझे होता है उससे फिर अपराथ अपराधी पन लगना वहां से फिर मुझे असरागता कि मैंने खुद को सजा दीनी चाहिए और फिर मैं सजया देता हूं, सजया कोंसे देता हूं, फता ने कोई भी क्या होता है कि ब्रेन जो है अपना, वो कोई भी और गन चुन लेता है इसमें, कुछ भी कोई भी और गन चुन लेता है, हो सकता है कि वो लंग्स चुने का, मतलब श्वास के जो अपने पूरा पूरा मैं वो सांस लेने की वो पूरी चुन लेंगा तो अस्तमा की तकलिफ हो जाएगी यदि वो बावेल मतलब पच्छन समस्ता चुन लेंगा तो पच्छन समस्ता की तकलिफ हो जाएगी बाडी चुन लेंगा पुर तो बाडिली डिसार्ट या पेंट डिसार्ट हो जाएंगी तो क्या चुनते हो ब्रेन क्या चुनेगा उसके उपर है तो हमने यह दीव अतीत के बारे में जो भी हुआ है उसको विचार उसको दिमाग में रखना और उससे खुद को पिडा कर लेना कितने मुर्खता हैं मैंने अच्छा नहीं किया मैंने यह करना नहीं चाहिए था ऐसे कितने मुर्खता पूर्ण या मुर्खता के विचार अतीत के बारे में अपने खुद के बारे में अतीत में हुए है उसके बारे में अपने दिमाग में है और वो हमको पिड़ा देते हैं वो हमको तकलीब देते हैं क्या हम अतीत को पूरा कर सकते हो कि जो हुआ वो हो उसको फुल स्टॉप लगा अभी मैं आज वरतमान में हूँ और मैं क्या कर सकत मतलब अतीत से प्रभावित न होते हुए, अतीत की जानकारी से प्रभावित होके, ना अतीत से प्रभावित होना, मैं वर्तमान में कुछ भी कर सकता हूँ, और मेरा जिवन बहुत बढ़िया कर सकता हूँ, तो अतीत के जितने भी निगेटी विचार होंगे, उसको आप पूरा करेंगे आज, उसको अग्नॉलेज करेंगे, यह अतीत के विचार है, यह हुआ है, उसको भी मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ, वो अतीत में हुआ है, और फिर नए विचार अपने में ला सकते हो, और यह दि तो तकलिव देने की जो भावना है ऐसे सब भावना है यह हम दूर करते है तो अभी वरतमान में मुझे जो भी मानसिक तकलिव हो रही है या शारिक तकलिव हो रही है बदन की तकलिव है वो तकलिव अच्छी होने में बहुत सायत हो जाएगी और अपना खुशाल जीवन त्वैंक यो गरिखियों।